आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं रेंज। वीबीए माइक्रो Programming में हम बात करेंगे आपके साथ रेंज के बारे में कि रेंज का आखिर कैसे करते हैं। तो लास्ट क्लास में रेंज की कॉलिंग मेथड समझाया था और सिलेक्शन भी समझाया था, right?
Yes sir.
Right sir.
चलिए हम रेंज के बारे में और ज्यादा डिटेल में आपको समझाते हैं। तो मैं वीबीए माइक्रो Programming लेता हूं, इंसर्ट करता हूं एक नया मॉड्यूल्स और इसमें सब्जेक्ट आ रहा है। जैसे कि हमने लास्ट क्लास में बताया था कि हमें ए वन पे सिलेक्ट करना है, तो हम क्या करेंगे, यहां लिखेंगे range A one dot select. लेकिन मुझे ए वन से लेके जे वन तक सिलेक्ट करना है, तो उसके लिए हमने बताया था आपको A one comma J one, ये वीबीए का मेथड है, हालांकि Excel मेथड भी ले सकते हैं, जे वन कॉलन और A one, A one colon J one कर सकते हैं डॉट सेलेक्ट। लेकिन लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि हमें नहीं पता हमें नहीं पता कि जे वन कहां तक है। हम इसको क्या रखें, कंट्रोल शिफ्ट को ले और राइट एरो प्रेस कर दें, ओके। तो हमने आपको एक कोड लास्ट क्लास में एक्सप्लेन किया था कि हम किसी भी रेंज को, किसी भी कर्सर को कैसे एंड तक मूव करें, याद है? Range A one dot and Excel to right होगा ना sir,
Yes sir.
to right dot select. ये क्या करेगा, यहां से
Control shift right. हाँ जी सर।
चला जाएगा। लेकिन मुझे तो चाहिए विथ सिलेक्शन, तो सिलेक्शन के लिए क्या करेंगे, मुझे इस कोड को उठाएंगे और यहां पे जे वन के जगह पे डाल देंगे। तो यहां पे हमने दो कोड को मर्ज कर दिया, देख लीजिए ध्यान से। पहला कोड है हमारा रेंज ए वन, स्टार्टिंग और एंडिंग के लिए हमने बोला कि भाई तुम इस कोड से लास्ट जो सेल है उसका रेफरेंस ले लो, जो कि जे वन आ जाएगा। समझ गए?
Right sir.
तो क्या करेगा ये, यहां से लेके यहां तक सिलेक्ट कर देगा, फिर इसी को नीचे की तरफ लेके आना है। तो जैसे कि हमने बताया कि रेंज में स्टार्टिंग और एंडिंग देना होता है, तो हमने रेंज दिया और हमारा स्टार्टिंग क्या है, स्टार्टिंग है सिलेक्शन। स्टार्टिंग क्या है, सिलेक्शन।
और कॉमा हमने दिया एंडिंग है सिलेक्शन डॉट एंड। तो ये क्या होगा, ये पूरा का पूरा सिलेक्ट हो जाएगा इस तरह। लेकिन ध्यान रखिए, अगर यहां ब्लैंक हुआ, यहां ब्लैंक हुआ, तो फिर ये कोड क्या करेगा, सिर्फ इतना एरिया को ही सिलेक्ट करेगा। करके देख लीजिए सर, नाम के दो मैक्रो हो गए ना, समझ गए। बट मुझे तो पूरा data सेलेक्ट करना है, तो आप बोलोगे कि सर कंट्रोल ए कर लेते हैं, मतलब कि करेंट रीजन जो हमने लास्ट क्लास बताया था वो कर लेते हैं। बट करेंट रीजन में एक छोटी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि उसमें सारा का सारा data सिलेक्ट होता है, ठीक है। उसमें आपके सारा का जो सारा जो जो भी data है सारा data सिलेक्ट होगा। मतलब नहीं समझे, मैं समझाता हूँ। अगर यहाँ भी कुछ लिखा हुआ है, फालतू ऐसे कुछ लिखा हुआ है, तो कंट्रोल ए उसको भी सिलेक्ट कर लेगा। तो यहाँ हम कंट्रोल ए नहीं सिलेक्ट करना चाहते हैं, कैसे करें? तो इसके लिए हम दो वेरिएबल लेंगे। हम करेंगे r equal to range A पैंसठ हजार dot and X L S up dot row. तो इस बार क्या कर रहा है, सिलेक्शन नहीं कर रहा, नीचे से ऊपर आएगा पैंसठ हजार से ऊपर, और इसका जो रो नंबर है ये रो नंबर are पे स्टोर कर। Then C equal to range, हमने बोल दिया X F D one dot and, और हमने बोला Excel टू लेफ्ट नहीं, Excel to left dot column. इसे ब्रैकेट बंद नहीं हुआ, कॉलम।
और फिर क्या करेंगे, यहाँ रेंज, रेंज में स्टार्टिंग हमारा ए वन तो पता है, एंडिंग के लिए हम यहाँ करेंगे रेंज ए ए वन नहीं, रेंज नहीं होगा, सेल होगा, माफ कीजिएगा। यहाँ पे सेल्स, और सेल्स में यहाँ पे R comma C row and column dot select. तो ये आपका फुल्ली डायनेमिक सिलेक्शन हो गया। समझ गए सर?
सर जब हमारे पास ऐसा कोई केस होगा तो हमें ये तीन कोड यूज करने पड़ेंगे,
जी हाँ
मतलब तीन लाइन यूज करनी पड़ेगी ये।
जी हाँ जी,
ओके।
ठीक है। तो ये सिलेक्शन मेथड की हम बात कर रहे हैं। और याद रखिएगा ये एक्टिव सेल का सिलेक्शन हो रहा है। अगर डिफरेंट शीट एक्टिव शीट का डिफरेंट शीट है तो इसके आगे शीट का नाम डिफरेंट फाइल है तो शीट का फाइल नेम देना पड़ेगा, क्योंकि मैंने कल की क्लास में समझाया था, समझे। अब हम बात करते हैं कि किसी सेल पे टाइप कैसे करेंगे, मतलब मुझे ए वन पे कुछ टाइप करना है तो कैसे टाइप करेंगे। यहाँ लिखेंगे range A one dot value, हम लिख सकते हैं range E one equal to March, मतलब कि डॉट वैल्यू लगाने की जरूरत नहीं है। या हम लिख सकते हैं E one dot formula equal to, मतलब कि ये चीज समझ जाइए कि टाइप करते समय आप डॉट वैल्यू करें या ना करें या फॉर्मूला करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन फर्क कहां पड़ेगा, हम किसी सेल की वैल्यू ले रहे हैं, जैसे मान लीजिए मैं एफ वन की वैल्यू ए वन पे लेके आ रहा हूं, तो अगर आपने यहां लिखा, जो गिवर है रिसीवर है वो पहले लिखाता है कि A one dot value equal to range dot value, तो क्या हुआ कि इसमें पच्चीस आएगा। अगर आपका एफ वन में फॉर्मूला लगा है फिर भी इसका सिर्फ वैल्यू ही आएगा, इसके अंदर का फॉर्मूला नहीं आएगा। ओके, लेकिन जहां हमने वैल्यू दिया हुआ है उस वैल्यू को अगर हम फॉर्मूला कर दें तब क्या होगा, फिर यहां पे यहां पे आपको इक्वल ट्वेंटी प्लस सिक्सटी आएगा।
twenty plus sixty आया। समझ गए? कोई डाउट इसमें?
नहीं सर, ये तो क्लियर है।
दूसरी चीज, अब मान लीजिए मुझे सीट फाइव के एफ वन में, सीट फाइव के ए वन में मान लीजिए मुझे सीट सीट सिक्स के ए वन में करना है, तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा कि सीट और यहाँ पे जो भी सीट की कॉलिंग मेथड है वो, वो आप ले लीजिएगा, ठीक है, जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया था लास्ट क्लासेस में, लास्ट टू लास्ट क्लासेस में। रेंज आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, या फिर क्या कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पे शीट्स सिक्स डॉट सेलेक्ट और फिर range A one dot value, तो दोनों कोड इकट्ठा लिख सकते हैं या फिर इनको इकट्ठा भी लिख सकते हैं। अगर डिफरेंट फाइल हुआ तो आपको यहाँ पे वर्क बुक्स और यहाँ पे आपको देना है book one dot X X dot value, sheet sorry sheets, okay. या फिर आप यहाँ ऊपर में वर्कबुक को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो ये समझ में आ गया वैल्यू कैसे टाइप करना है।
हाँ जी सर।
अब जैसे मान लीजिए कि हमने एक कोड दिया रेंज, मान लीजिए हमने दिया ए सेवन डॉट वैल्यू या फॉर्मूला, कोई फर्क नहीं पड़ता, डॉट वैल्यू ही कर देता हूँ, डॉट वैल्यू इक्वल टू हमने दे दिया डेट, मतलब कि इस कोड ने क्या किया, जो ए सेवन है इस पे आज की डेट डाल दिया। अब मुझे क्या करना है, इसी में प्लस वन करना, प्लस वन का फॉर्मूला देना। तो मैं फॉर्मूला कैसे दे सकता हूं, मैंने वीबीए के थ्रू excel फॉर्म के। एक तो होगा कि हम एक एक काम एक तो ऐसे हो सकता है कि, कि हम यहाँ लिख देंगे कि B seven B seven dot value equal to range range A seven dot value plus one. ये क्या करेगा कि फाइनल रिजल्ट जो होगा वो यहां डाल देगा, समझे, मैनुअली। बट मैं चाहता हूं कि फॉर्मूला डाले ताकि पहला चेंज हो तो ये भी चेंज हो। ये फॉर्मूला जो ऊपर दिख रहा है इस फॉर्मूले को डाले। इसको कॉपी किया हमने और कॉपी करने के बाद हमने क्या किया, सिंपल सा इन्वर्टेड कॉमा में सेम चीज डाल दिया। ओके, तो यहाँ पे डॉट वैल्यू डाले या डॉट फॉर्मूला डाले कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो फॉर्मूला को पेस्ट कर। ओके, अब मान लीजिए कि मुझे यहां इसी के ऊपर टेक्स्ट फॉर्मूला लगा, टेक्स्ट, और टेक्स्ट फॉर्मूला में हमने दे दिया तीन बार डी डी ताकि मंथ आ जाए। तो कैसे करें इसको, तो इस फॉर्मूला को कैसे डाल, देखिएगा इस फॉर्मूले में देखिए यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा लगा हुआ और प्रॉब्लम यह है कि मुझे इस फॉर्मूले को भी इन्वर्ट, जो फॉर्मूला है इसको वीबीए में इन्वर्टेड कॉमा के बीच में डालना है। तो कैसे डालेंगे, ये बड़ी अच्छी चीज है, देख लीजिए सर कि A six dot value equal to inverted comma में हमने डाल दिया। अब यहाँ पे एंटर कर दिया, क्यों? क्योंकि वीबीए समझ रहा है कि यहाँ इन्वर्टेड कॉमा ओपन हुआ और यहाँ क्लोज हो गया, ये फालतू में है, बात समझे ना। तो वीबीए को समझाना होगा कि ये इन्वर्टेड कॉमा मुझे बाहर फॉर्मूला पे प्रिंट करना है। तो यहां हम इसको दो इन्वर्टेड कॉमा डालेंगे तो बाहर एक इन्वर्टेड कॉमा को प्रिंट कर देंगे। ओके सर,
ठीक है सर। सर एक थोड़ा सा इससे पहले वाली लाइन जो है आपने range seven dot formula equal to A seven plus one, अगर इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो जैसे
सेम फॉर्मूला डाल देगा। देखिए
नहीं सर, जब हम नेम लिख रहे थे तो तब हम कंसिडर कर रहे थे कि ये टेक्स्ट है, लेकिन हम ये लिख रहे हैं तो फिर ये टेक्स्ट नहीं होगा क्या?
नहीं, फॉर्मूला इक्वल लगाया ना, देखिए क्या होगा कि सीधे जाएगा और इसमें वो लिख देगा, टाइप क्या कर देगा, equal A seven plus one, और जैसे एंटर मारेगा वो समझ जाएगा कि वैल्यू, क्योंकि इसके आगे हमने सिंगल कोट तो नहीं लगा रखा है ना,
राइट, ठीक है सर, क्लियर हो गया, thank you.
ये कोई Text में तो नहीं है ना। हाँ, ये बी कॉलम अगर टेक्स्ट में होता, मतलब कि इसकी नंबर फॉर्मेटिंग में टेक्स्ट होता, तब जाके वो जैसा फॉर्मूला दिख रहा है वैसा प्रिंट कर देता,
Right sir, thank you.
समझ गए। अब देखिए मैं इस कोड को रन कर देता हूँ, मैंने इस कोड को अलग कर दिया।
मेरा देखिए ठीक है सर। ओ एक मिनट, ए अच्छा ए सेवन का आपने लिया ही नहीं ना, ए सेवन ही तो लेना तभी तो डेट पता चलेगा, तीनों कोड लेना था ना। हो गया सर? आया? हेलो।
you. Clear हो गया, thank you.
Clear है।
अब इसमें आगे का
हाँ सर क्लियर हो गया, thank you.
आगे की जो टॉपिक करना है उस टॉपिक के लिए आपको एक छोटी सी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी।